हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है एक बार फिर से मेरे चैनल पे। फ्रेंड्स, आज हम लोग बनाने वाले हैं आंवले की चटनी और ये इतनी टेस्टी बनती है फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी बनती है। जिसको आपके घर में आंवला नहीं पसंद है ना, आप विश्वास मानिए वो कटोरा भर भर के खा जाएगा। और इसकी चटनी बहुत ही टेस्टी बनती है और इसको बनाना बहुत ही आसान है। तो देखिए, ये मैंने आंवला ले लिया है। आप अपने फैमिली मेम्बर के हिसाब से आंवला की मात्रा कम ज़्यादा रख सकती हैं। मेरे घर में फ्रेंड चार मेंबर हैं, इसलिए मैंने इतना कम लिया है। तो अब देखिए, इसको मैंने अच्छे से आंवले को धो के इस तरीके से रफली कट कर लिया है। रफली कट करने के बाद फ्रेंड देखिए, इस तरीके से इसके बीज ना हमें बाहर निकालने हैं। आप देख सकते हैं इसके बीज कुछ इस तरह के होते हैं। अब मैंने ले लिया है लहसुन, अदरक, करी पत्ता और साबुत लाल मिर्च, और मैंने ले लिया हरी सी लाल मिर्च। फ्रेंड, चटपटा बनाना है हमें, इतना टेस्टी बनाना है ना, जिसको आंवला नहीं भी पसंद है वो भी इस चटनी को फटाफट पूरी कटोरी खा जाए। और आंवले फ्रेंड बहुत ही अच्छा होता है हमारी सेहत के लिए, हमें इसे ज़रूर खाना चाहिए, अपने खाने में शामिल करना चाहिए। तो चलिए अब हम इसको बनाते हैं। फ्रेंड्स, मैंने रख दी है गैस पे कढ़ाई और अब हम इसमें डालेंगे ऑयल। ऑयल आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, रिफाइंड ऑयल, सरसों ऑयल, आपको जो भी पसंद है ना, आप वो उस ऑयल का इस्तेमाल कर सकती हैं। मैंने सरसों का तेल लिया है फ्रेंड्स, तो मैं सरसों के तेल को अच्छे से गर्म कर लूँगी। अब हम इसमें डालेंगे एक चुटकी हींग। हींग आप अपने हिसाब से रखिए फ्रेंड्स, कम ज़्यादा आपको पसंद है जैसी। अब हम ये आधा छोटा चम्मच डालेंगे जीरा, और अब हम इसमें डालेंगे उड़द की दाल, धुली हुई उड़द की दाल फ्रेंड एक छोटा चम्मच, और डालेंगे हम इसमें चने की दाल एक छोटा चम्मच। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है फ्रेंड्स, उड़द और चने की दाल का इतना अच्छा टेस्ट आता है। और साउथ में इसकी चटनी फ्रेंड ऐसे ही बनाते हैं, साउथ इंडियन वाले लोग बहुत ही अच्छी चटनी इसकी बनाते हैं फ्रेंड्स। तो इस तरीके से हमने उड़द की दाल, चने की दाल, हींग और जीरा को अच्छे से भून लेना है। भूनने के बाद देखिए फ्रेंड्स, इसको हमें धीमी आंच पे ही भूनना है, तो आप गैस का फ्लेम ना बिल्कुल स्लो रखिएगा, धीमी आंच पे भुनेगा वरना दाल जल जाएगी और बिल्कुल गंदा सा उसका टेस्ट आएगा, तो इसलिए धीमी आंच पे रखेंगे हम। और अब हम डालेंगे इसमें लाल मिर्च, इससे कलर बहुत अच्छा आता है फ्रेंड्स। और डाल देंगे हम अदरक का टुकड़ा। अब हम इसमें डालेंगे हरी मिर्च और लहसुन, और डालेंगे हम करी पत्ता। फ्रेंड्स, आप ताज़ा करी पत्ता भी ले सकते हैं। मैंने ये करी पत्ता के उसको ना सुखा के रख लिया है, तो जब भी मुझे यूज़ होता है मैं उसमें से थोड़ा थोड़ा डालती रहती हूँ। आपके पास फ्रेश है तो आप फ्रेश करी पत्ता भी यूज़ कर सकती हैं। इस तरीके से हम इसको भी भून लेंगे फ्रेंड्स। एक से दो मिनट भूनना है हमें, और गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे। फ्रेंड्स, आंवला बहुत ही ज़रूरी होता है, हम इसको अपने खाने में यूज़ करेंगे ना, बहुत ही अच्छा होता है हमारी सेहत के लिए। तो वैसे तो ये खाया नहीं जाता, तो हम इसे चटनी के रूप में, अचार के रूप में या फिर मुरब्बे के रूप में ज़रूर खा सकते हैं। अब हमने जो आंवला कट करके रखा था उस आंवले को हम कढ़ाई में डाल देंगे।
और इसको भी हम भून लेंगे। आंवला फ्रेंड बहुत ही जल्दी पक जाता है, हमें बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है और बहुत ही आराम से ये जल्दी से आंवला हमारा पक जाएगा। इस तरीके से हम इसको मिक्स कर लेंगे और इसको हम दो से तीन मिनट तक अच्छे से इसी तरीके से गैस पे रखते हुए इसको हम भून लेंगे। जब थोड़ा फ्रेंड्स देखिए अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच नमक। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से रखिए। एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। अब हम डालेंगे इसमें भुना हुआ जीरा का पाउडर एक चौथाई छोटा चम्मच और एक चौथाई छोटा चम्मच हम डालेंगे इसमें काली मिर्च का पाउडर। अब हम इन सबको अच्छे से भून लेंगे और गैस का फ्लेम हम मीडियम ही रखेंगे, मीडियम रखते हुए भूनेंगे फ्रेंड्स। और इस तरीके से हम इसको कवर कर देंगे मिक्स करने के बाद। इससे जल्दी आंवला गल जाएगा और हमें बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी। इस तरीके से फ्रेंड्स हम इसको भून लेंगे। अब ये ले लिया फ्रेंड्स मैंने हरा धनिया। हरा धनिया मैंने इस तरीके से रख लिया है, इसको धो लिया है फ्रेंड्स। और हरा धनिया के बिना तो चटनी हमारी बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनती है, तो हरा धनिया हमने ले लिया है, इसको धो लिया है हरे धनिया को। अब हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, अच्छे से धोने के बाद हरे धनिया को इस तरीके से रफली कट कर लेंगे। देखिए मैंने इस तरीके से इसको रफली कट कर लिया, क्योंकि हम इसे चटनी में डालेंगे तो हमें बाद में हम चटनी को पीसेंगे ना, तो हमें ज़्यादा इसको छोटे इसमें काटने की ज़रूरत नहीं है, बारीक काटने की ज़रूरत नहीं है। हम इस तरीके से इसको रफली ही कट कर लेंगे फ्रेंड्स। अब हम इस हरे धनिया को क्या करेंगे, अपने जो हम आंवला और बाकी मसाले भून रहे हैं ना उसमें डाल देंगे। देखिए आंवला जो है हमारा लगभग पक चुका है। अब हम इसमें धनिया पत्ता डाल देंगे और धनिया पत्ता डालने के बाद बस हमें इसको थोड़ी देर ही और भूनना पड़ेगा, ज़्यादा नहीं भूनना पड़ेगा फ्रेंड्स। अब हम इसमें धनिया पत्ता ऐड कर देते हैं। फ्रेंड्स मैंने इसकी डंडियाँ नहीं निकाली हैं, आप भी अगर आपकी मर्जी है तो आप निकाल सकते हैं। जो डंडियों में जो टेस्ट होता है ना फ्रेंड धनिया का, बहुत ही अच्छा आता है, इसलिए हमें इसको धनिया की डंडी को निकालने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा टेस्ट आएगा, कोई दिक्कत नहीं है फ्रेंड। बहुत ही अच्छी चटनी जो है हमारी वो बन के तैयार होगी। अब हम इस तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे। बस लगभग एक मिनट तक और हम इसको कवर कर देते हैं। इस तरीके से फ्रेंड्स मैंने कवर कर दिया है और आप देख सकते हैं अच्छे से पक चुका है आंवला भी, हर एक चीज़ हमारा अच्छे से पक चुका है, भुन चुका है। आप इसको टेस्ट भी कर सकती हैं, जैसे एक छोटी चम्मच में आप ले लीजिए और चक्कू से या फिर हाथ से भी आप इसको इस तरीके से दबाइएगा तो ये बिल्कुल अच्छे से आपको पता चल जाएगा कि आंवला आप, आपका पक चुका है या फिर नहीं। तो देखिए मेरा आंवला तो बिल्कुल अच्छे से पक चुका है। अब मैं गैस को बंद करूँगी और इसको निकाल कर एक प्लेट में रख दूंगी और इसको मैं कम से कम भी दस से पंद्रह मिनट तक ठंडा करने के लिए इसी तरीके से प्लेट में रहने दूंगी फ्रेंड्स। क्योंकि अगर हम गरम-गरम मिक्सी में पीसेंगे ना तो एक तो उसमें गैस बन जाएगी और बिल्कुल उछल के उसका कैप बाहर आ जाएगा और हम जलने का डर है, तो हम इसको इसी तरीके से जल्दबाजी नहीं करेंगे, हम इसको अच्छे से ठंडा होने देंगे। फ्रेंड्स गांव में तो हम सिलबट्टे पे इसको आराम से पीस सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। सिलबट्टे पे तो आप इसको गरम गरम ही पीस सकती हैं।
अब इस तरीके से हम इसको देखिए फ्रेंड्स, मेरा ठंडा हो चुका है ये आंवला और बाकी चीज़ें ठंडी हो चुकी हैं। अब हम इसको मिक्सी के जार में डालकर इसका बढ़िया सा एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। इस तरीके से हम सारे आंवले को इसमें डाल देंगे। अब हम इसका एक बढ़िया सा पेस्ट बना लेंगे। इसको पीसने में फ्रेंड बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी, बड़ी आराम से इस तरीके से देखिए ये आपका जो है पिस जाएगा और आपकी चटपटी सी आंवले की चटनी बनके तैयार है। आप इसे फ्रेंड खाइए, दाल चावल के साथ खाइए, आप इसे रोटी के साथ खाइए, पूरी के साथ खाइए। अगर आप सफ़र करने जा रही हैं, दूर का सफ़र कर रही हैं, तब भी आप इस आंवले की चटनी को इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये खाने में बहुत ही टेस्टी होती है फ्रेंड, बहुत ही अच्छी बनती है। अब हम इसमें थोड़ा सा ट्विस्ट करेंगे फ्रेंड, थोड़ा सा इसमें हम डालेंगे कच्चा सरसों का तेल, जिससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा फ्रेंड। कच्चे सरसों का तेल बहुत ही अच्छा होता है और हमारे यूपी में ये ज़रूर इस्तेमाल किया जाता है फ्रेंड। चाहे हम बैंगन का भरता बनाएं या कोई अचार बनाएं फ्रेंड, कच्चा सरसों का तेल जो टेस्ट लेकर आता है ना हमारे इस आंवले की चटनी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है फ्रेंड। आप ज़रूर कच्चा सरसों का तेल इस्तेमाल कीजिए। ये देखिए फ्रेंड्स, आंवले की खट्टी खट चटपटी सी चटनी हमारी बनके तैयार है। अगर आपको इसको थोड़ा सा मीठा बनाना है तो आप इसमें चीनी भी डाल सकती है, लेकिन मुझे तो ऐसा ही खट्टा और तीखा पसंद है, तो इसलिए मैंने चीनी नहीं डाली है फ्रेंड। बहुत ही अच्छी चटनी जो है हमारी बनके तैयार है। मुझे उम्मीद है आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।